सभी दोस्तों को मेरा प्यार भरा नमस्कार और स्वागत है आपका Iamchandamama channel पर। हमेशा की तरह एक नई कहानी लेके आया हूँ आज इस एपिसोड में। तो आज चलते हैं कहानी की ओर, जिसका नाम है Paavroti main ratan। ये अफगानिस्तान देश की एक अनुरोध कथाओं में से एक है। तो चलिए चलते हैं कहानी की ओर। एक राजा था जो यह जानने के लिए उत्सुक था कि लोग भाग्य खुल जाने पर उसका उपयोग कैसे करते हैं। एक दिन उसने शाही नानबाई को दो खूबसूरत पाव रोटियाँ बनाने को कहा। उसमें से एक तो साधारण हो, यद्यपि बड़ा और खोखला हो, और दूसरे में रतन भर दो। एक पुराना दरबारी सप्ताह में एक बार प्रातःकाल खैरात बांटा करता था। राजा ने उसे विश्वास में लेकर विशेष पाव रोटी के बारे में कहा, दोस्त, इसे एक ऐसे व्यक्ति को देना जो इसके योग्य हो। दूसरी पाव रोटी किसी को भी दे सकते हो जो तुमसे भीख मांगने आए। प्रातःकाल उसके पास दो व्यक्ति गए। एक की लंबी दाढ़ी थी और वह खास रंग का लंबा चौड़ा चौगा पहना था, जिससे वह महात्मा जैसा लग रहा था। दूसरा व्यक्ति मामूली भिखारी था। दरबारी ने रत्नयुक्त पाव रोटी दरवेश को दे दी और मामूली पाव रोटी भिखारी को दे दी। राजा ने अपने महल के छज्जे से यह देखा। उसने देखा कि महात्मा पाव रोटी के वजन को एक हाथ से दूसरे हाथ में लेकर महसूस कर रहा था। उसने स्पष्ट रूप से यह निश्चय किया कि पाव रोटी ठीक से सेकी नहीं गई है। और फिर वह बोला, मेरे दोस्त, यह पाव रोटी भारी लगती है। इसमें तुम्हारी पाव रोटी से अधिक सामान लगता है। मैं इतना भूखा नहीं हूँ। हम लोग इन्हें क्यों ना अदल बदल कर ले? उसने भिखारी से पूछा। भिखारी ने बिना एक शब्द वाले बोले, अपनी रोटी उससे बदल ली। राजा ने अपने आप से कहा, भगवान अपने अनंत ज्ञान में नहीं चाहते कि महात्मा रत्नों का मोह का शिकार हों। वे नहीं चाहते कि वह अमीर बन जाए। राजा इस घटनाक्रम की अपनी व्याख्या से संतुष्ट था, लेकिन उसने महात्मा के चेहरे पर एक धूर्त हँसी भी देखी। बेशक महात्मा ने यह सोचा होगा कि उसने उसे आधी सेकी पाव रोटी देकर मूर्ख बनाया है। इससे राजा का उत्कंठा और बढ़ गई।
उसने तुरंत अपने दो गुप्तचर अधिकारियों को कहा कि वे उन दोनों का पीछा करें और बताएँ कि उन दोनों ने पाव रोटियों का उपयोग कैसे किया। उसे शाम को खबर मिल गई। तथाकथित महात्मा ने अपनी झोपड़ी में जाकर अपनी दाढ़ी और चोगा उतारा तथा अन्य एकत्रित भोज्य सामग्री के साथ Paavroti भी खा ली। फिर उसने दाढ़ी और महात्मा का चोगा पहन लिया और फिर बाज़ार में भीख मांगने निकल पड़ा। भिखारी ने अपनी झोपड़ी में पहुंचकर Paavroti को काटा तो उसमें रत्न देखकर हैरान रह गया। उसकी पत्नी खुशी से उछल पड़ी और उसने अपने लिए एक कंठा बनाना चाहा। लेकिन भिखारी ने कहा, दरबारी व्यक्ति के द्वारा भगवान ने इसे एक महात्मा को दिया और महात्मा ने मुझे दे दिया। यह मेरे जमीर का इम्तिहान है। पहले मुझे दरबारी महोदय के पास जल्दी जाकर यह पता करना चाहिए कि ये रत्न कहीं अनजाने में तो Paavroti के अंदर नहीं रह गए। चोर ने दरबारी के घर से चोरी करके रत्नों को Paavroti में छिपा दिया होगा। वह शायद इसे सुरक्षित घर ले जाना चाहता होगा, किंतु अवसर नहीं मिला होगा। किंतु यदि दरबारी इसको इसकी जानकारी थी और उसने जानबूझकर महात्मा को उसे उसके हित के लिए दिया था, तब इसे महात्मा के पास ही लौटा देना ठीक होगा। अन्यथा हम इसे कुछ अपने लिए और कुछ जरूरतमंद पड़ोसियों के लिए उपयोग में ला सकते हैं। और शीघ्र ही भिखारी रत्नों को लेकर दरबारी से मिलने चला गया। उसे राजा ने बुलाकर न केवल उन रत्नों को अपने पास रखने के लिए कहा, बल्कि उसकी आदर्श ईमानदारी के लिए उसे पुरस्कृत भी किया। विधाता ने इसे उस धोखेबाज से झपट लिया जो महात्मा बनने का ढोंग करता था। लेकिन मुझे भी शिक्षा मिली है, वह बहुमूल्य है। यदि Paavroti के अदल बदल के विषय में मैं अपनी व्याख्या से संतुष्ट रहता, तब मैं सत्य जानने से वंचित रह जाता। दूसरे शब्दों में इस बात से संतुष्ट है बैठ जाना, संतुष्ट होकर बैठ जाना कि मैं राज्य को जानता हूँ। प्रजावान राजा ने उस राजा प्रजावान राजा ने उस राजा राजपुरुष तथा अन्य दरबारियों से कहा। तो ये थी दोस्तों Paavroti main ratan एक कहानी जो कि चंदा मामा पत्रिका में प्रकाशित हुई थी आप सभी के लिए। मिलते हैं नए एपिसोड में एक नई कहानी के साथ। फिर से आपका चंदा मामा आपसे स्वागत लेता है।
तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। धन्यवाद। और अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और कमेंट ना किया हो तो ज़रूर कीजिए ताकि आपको और अपडेट्स मिलती रहें। धन्यवाद।